राजा राम महन राय और भगवान बुद्ध की सती सावित्री ये दोनों ही सब्द बहुत दूर के हैं मगर दोनों का ही संबन्द आपस में बहुत नजदीक का है भगवान बुद्ध की सती सावित्री जो सब्द है अगर आप इसको जानना चाहते हैं तो आपको सावित्ती जानना पड़ेगा क्योंकि सावित्ती जो सब्द है उसी को सावित्री कहते है और सती सब्द के जो अर्थ हैं वो इतने बद्रे हैं कि सती पिर्था भारत के अंदर होती है जिसमें औरतों को मरने के बाद में जिन्दा जला देते हैं उसको सती बोलते हैं और इस सती पिर्था को राजा राम मोहनवाय ने खत्म किया इतना मेरे कानों में डाला गया और वही मुझे आस तक याद है मगर मुझे किसी ने आस तक ये नहीं बताया कि ये सती पिर्था आरहम कैसे हुई और किसने की और वो कौन लोग थे जो जिन्दा औरतों को जलाते थे वो जलाद और वो सबसे दुनिया के कमीने और गटिया लोग जो एक कमजोर अबला नारी को जबर जस्ती आग में उसकी पती के चिताकसा जला रहे हैं वो लोग अब कहां हैं अभी वो भारत में क्या कर रहे हैं उनके वनसजो की मनुबरती है क्या कि अभी भी वो लोग महिलाओं को जिन्दा जला रहे हैं दरसल सती जो सब्द है वो बहुत कमाल का सब्द है या इसको कहें महासती पठ्ठान या सती पठ्ठान अगर आप महासती पठ्ठान या सती पठ्ठान कहते हैं तो आपको भगवान बुद्ध के साथ में फिर कुरुक्षेत यानि आज का कुरुखेत या कुरुपर्देश और उस समय का थनेसर सहर यानि कुरू प्रदेश पूरा है और कुरू प्रदेश में है थने सर सहर कुरू छेत बाद में बना है बहुत नया सब्द है अभी का है क्योंकि जो कुरू का खेत है और जो कुरू प्रदेश है या कुरू देश है उसमें जो थने सर सब्द है वहाँ पर लोग बहुत जादा पंसील का पालन करते थे पूरे आज का जो अरियाना है यानि हरियाना जिसको बोलते हैं अरियाना अरियाना अरी माने यह है यहाँ अरियान यहाँ स्रेष्ट ग्यान होता था उस जगे वहां के लोग बहुत अच्छे और बहुत बढ़िया तूरा पंजाब, पुरा हरियाना, दिल्ली ये सारा अरियाना हुआ करता था तो यहां के जो लोग थे जब भगवान बुद यहां चारी का करते करते आए और यहां आके उन्होंने देखा कि यहां के लोग तो पहले से ही पंज़़ील का पलन करते हैं, बहुत इमानदार हैं, किसी का कोई सामान ने उठाते, किसी को कोई अप्शब्द नहीं बोलते, कोई पाप नहीं करते हैं, कोई सुरा सराव नशापधार्द नहीं पीते हैं। तो इतने सचे लोगों के लिए जब उन्होंने देखा तो यहां पर देशना दी, उसको कमास पुरकाप सती पठान बोलते हैं। कमास पुर में दिया हुआ सती पठान सूत्र। क्या है वो सूत्र। वो कहते हैं कि कोई आदमी अगर इस तरह से भाव ना करे, इस तरह से प्रेक्टिस करे, इस तरह से विपस ना करे, तो वो घटाते, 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 सालों से घटाते, घटाते लाश्ट में कहते हैं, साथ दिन में निब्बान प्राप कर सकता है साथ दिन में अमत पत प्राप कर सकता है साथ दिन में अमरत चक सकता है इतनी खास बात उन्होंने यहां कमासपुर जो दिली के पास में जो जगे है गाउं है वहाँ जहाँ एक सती पठान का एक पूरा पूरा भगवान बुद्ध का जहाँ देशना सिखाए जाती है सती पठान सिखाए जाती है वो जगह है तो सती इतना प्रमुक्ताम अगर सती का मतलब क्या है दरसल सती को तो बाद में घिस्ते घिस्ते बहुत सारा बिकार करते करते कह दिया यह स्मरती है यानि कि मैमोरी है जबकि मैमोरी के पाली में संया बोलते हैं या संग्या बोलते हैं वो मैमोरी है जो सती है वो मैमोरी नहीं है जो सती सब्द है उसका मतलब है जागरुक रहना, 24 गंटे विजल रहना, जागे हुए रहना ऐसे जागना है, आँख खोल के नहीं जागना है चौकीदार की तरे आपने जागना है ये देखने के लिए कि सामने जो मैं कम कर रहा हूँ करम कर रहा हूँ, वर कर रहा हूँ ये मेरे मन से, ये मेरे वचन से और ये मेरे सरीर के नुसार इसमें कोई पाप तो नहीं हो रहा है ये कोई मैं पाप करम तो नहीं करे जा रहा है गटा ये पुन्ड करम है ना, ये अच्छा करम है ना इसकी आपको 24 गंटे अगर जानकारी है तो उसको कहते हैं कि ये सती मंतु है और सती वती है यानि कि अगर वो भिकुणी है या कोई महिला है तो सती वती बोलेंगे उसको और अगर वो कोई पुरुस है तो उसको सती मंतु बोलेंगे तो सती मंतु हो गया तो सती दोनों के लिए आता है सती नर के लिए भी आता है नारी के लिए भी आता है भिकुनी के लिए भी आता है और भिकु के लिए भी आता है उपासक के लिए भी आता है और उपासिका के लिए भी आता है यानि इस तरीका भी है लिंग इसमें और पुलिंग भी है तो सती इतना उचा था कि सती वान व्यक्ति जो 24 गंटे जाएगा रहता है वो 7 दिन के अंदर भी निबान को प्राप्त कर सकता है जबकि निबान 7 जनम में नीमनी मिलता लोगों को इतना मुश्किल भी होता है तो सती की इतनी जादा महिमा थी कि जो सती पर्ठान की उसकी भावना करता था उसकी प्रैक्टिस करता था उसकी विपसना करता था मैंने भी की होई है साथ दिन होती है धमचाला के अंदर करके आया था मैं धमशेखर नामगावाईक सेंटर है विपसना का तो वहाँ बताते हैं कि सरीर पे कैसे कैसे प्रभाव पड़ता है ब्राईयों कर कैसे कैसे प्रभाव पड़ता है अच्छा ही होगा आप अपना पुर्णे भी देख सकते हैं और अपना पाप भी देख सकते हैं पुराना भी और नया भी हाद कहात हो रहा है वो भी और जो पहले से कटा कर रहता है वो भी उसको delete भी कर सकते हैं निकाल भी सकते हैं यह विपसनागी खास बात है तो वहाँ जो सती पठान जो सब्धैस का मतर्च जागरूख है इस मती नहीं है बाद में बदल दिया गया तो सती जितने भी महिलाएं थी वो सती पठान की भावना करती थी और जब उनका पती मर जाता था यानि किसी महिला का अगर पती मर गया तो वो करे क्या अब उसका मन तो लगना नहीं क्योंकि पती की तो वो सेवा करेगी या पती के लिए खाना बनाएगी या बाचित करेंगे या दूसरे का मन लगा रहेगा अब उसके पास में कोई ऐसी भावना है नहीं तो वो भिक्कु संग में सामिल होके भिक्डी बनके अपने बाल कटा के धंजी हो जाते थी क्योंकि बाल सारे कटान है वनना विपस्णा साधना में दिक्कत आएगी लंबे बाल आपके हिलेंगे तो साधना नहीं हो पाएगी तो भारत में ऐसे कैई सिंट राजवी हैं जहां महिलाएं अपने बाल कटाती है जटायने नहीं रखती जबकि भारत के जो और तरह के जो और पद्दतियों के जो साधू संत हैं वो जटाय यू होते हैं वो जटा रखते हैं मगर ढिकू या भिकुनी जटा हटा देते हैं क्योंकि साधना विपस्णा में दिक्कत आती है और गंदी भी रहती है और सुन्दर्टा बढ़ती है सुन्दर्टा बढ़ेगी तुम मन अठका रहेगा तो विपसना साधना होगी नहीं बालों को देखते रहेंगे बालों से चेरा सुन्दर लगेगा तो विपसना साधना कैसे होगी तो ये भी करण रहा हैं तो वो केस कपन का यांई के केस के कटने का बालों के कटने का वो स्थान आज दिशन की ऐने आज है मत्रा के बाल कटाने का प्रिक्रिया होती है उसकी दावत भी होती है खुशी भी होती है कि हमारा बचा पहली बार धंब में जा रहा है तो उसकी चरिया उसी साफ से होती है तो मुंदन भारत की वही प्रथा है और वही मुंडे लोग हैं, वही मुंडा लोग हैं वहीं मुड़ीया लोग हैं, वहीं मूड़ा मोड़ी हैं। तो वो जो लोग अपने बाल कटाते थे, तो महिलाएं फिर प्रैक्टिस करने के बाद में सती पठान करते थें। और सती पठान करके वो सती मंतु या सती वती हो जाते थें। और सतीवती होने के बाद में फिर वो लोगों को जगे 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 धम सिखाते थी, इससे अधम खतम होता था, पाप खतम होता था और लोग बढ़िया होते थे, कुछ लोगों को परिशान इससे थी क्योंकि उनका वैपार उनका धंदा नहीं चलता था, तो उनों उनको जलती आग में जबर जस्ती ठपैत और लटेत ठपैत माने जो लट के साथ में खड़ा हुआ ठपैत है ठपैता ठपैती तो जो ठपैत है या ठापित है उसके साथ में जबर जस्ती लटों के साथ में उनको वहां डाला और जलाया जिंदा और फिर उसकी महिमा करी ताकि जिसकी औरत जली है उसको गुसा ना आए और उस परिवार को कोई गुसा ना आए क्योंकि पती तो मर चुका है तो पती सबसे ज़्यादा रिवेंज करता लेता मर पती तो है नहीं पत्नी मजबूर हो गई उसको जला दिया बाकी घरवाले अपनी जान बचाने के लिए चुप हो गए और फिर उसका महिमा करके गुरगान करके उसमें मर्लम पट्टी करने की कोशिश की गई और फिर मांसी रूप से धीदिरे इस घटना को मन में स्थापित किया गया कि ये सती माता है, ये सती देवी है इसकी पूजा करो, इसकी जैजै करो, इसकी महिमा करो इससे बहुत कुछ मिलेगा जिन्दा किसी विक्तिव को आप जलाओगे तो वहाँ पाप होगा पाप को होते हुए आप देखोगे भी तो भी आपका सरनास होगा जो करेंगे उनका तो होता ही है तो आपका सरनास होगा तो उस मंदिर से, उस जगह से आपको सिवाए पाप और दुख के अलावा कुछ नहीं मिलेगा जिस ओरत को आपने जिन्दा जलाया उस ओरत की चीके हमेसा कानों में रहेंगी, असर उसका वेव रहेगा वेव लेंट रहेगी इसनिए उस जगह से तो कुछ मिलना नहीं उस जगह से तो हमेसा नुकसान होगा वो औरत आपका क्या फाइदा करेगी जो खुद जलके मरी है, चीक-चीक के मरी है तो ये सती परथा को क्योंकि परथा सब्दे बादम बना है सती पत है सती पत हो गो जो जागुता का पत है यानि सती मार्ग जो भग्वान बुद्ध ने दिया यानि कि जागुता का पत सती पत को सती पता बना दिया पता पाली का वर्ड है और पता संस्काइद भासा का है तो सती पता बना के उस पुरानी मानेता को तो खतम कर दिया जो महिलाएं पढ़ाती थी घरगर जाती थी धम सिकाती थी उनको जला के उनको महिमा मंडित करने की पिर्था इस्थापित कर दी और पुराना थिया सारा खतम कर दिया ताकि किसी को पता ना चले इसलिए जो सती पिर्था है जब उनको चलने लगी चरम पर आ गई और महिलाएं मरने लगी तो आपने ध्यान दिया होगा कि कुछ खास लोगों ने अपनी महिलाएं नहीं मरने दी उन लोगों ने गौड के नाम पर उन महिलाओं को बचा के रखा कि गौड की इक्षा नहीं है गौड नहीं चायता वो अपनी महिलाओं को नहीं जलने दे थे और उकी महिलाओं जो भिक्कु बढ़ने वाली हैं भिक्कु नहीं बनने वाली हैं उनको जलाते थे इस तरह ऐसे उन्होंने अधम को फलाया और करम कांड को आगे बढ़ाया इसी घटना में चलते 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 राजा राम मोहन राय जब विदेश चले गए तो उनके भाई एक्सपायर हो गए और उसी पर्था के तहत में उसी पत के तहत में उसी कुरूती के तहत में उनकी भावी को जिन्दा जला दिया उनके भाई की चिटा के साथ में उस चिटा से पहले एक पत्र उन्होंने लिखा उसमें लिगा था कि देवर जी अगर आप यहां होते तो सायद में बच जाती पूरी चुपे और धर पकड़ चलती रही आज के समय में वी ओर्टें जिन्दा जलाई जा रही है। ये क्योंकि अगर पुरुष को भी जलाया जाता तो पुरुष वरोध करता फिर वो खड़ा हो जाता डंडा लेके तो फिर जलाने वालों की हिम्बत नहीं होती महिला को। इसलिए महिला को जलाया क्योंकि महिला उसे ज़्यादा खत्रा था एक घर में जाके दस घरों को जो पलाती थी उससे दस घरों का बहुत बड़ी अलाव होता था और वो आडंबर से निकल जाते थे। इसका सती प्रथाग को अगर आप पढ़ेंगे तो बारवार आपके दिमाग में नेट में, कम्पूटर में, जगज़े किताबों में लिखके ये बाट डाली जाएगी कि मुसल्मानों की वज़े से सती होती थी, क्योंकि मुसल्मान इज़्जत लूटता था, मुसल्मान आता था, और मुसल्मानों के डरकी वैसे ओड़ें अपने आपको सती कर लेते थी, सुयम को जला लेती थी, या कुवे में कूटके मर जाती थी, ये बल्कुल सरासर गलत और आरोप है हर एक आकरंता जितना भी पूरी दुनिया में जब किसी देश में कोई सेना गुस्ती है, मारती या काटती है तो हर सेना वहां की ओरते हैं वहां का पैसा, वहां का घरों में आग लगाती है वो लूट पार्ट के चलती है औरतों को अपने साथ ले जाती है उनका इस्तमाल करती है और बाकी घरों में लूट पार्ट करके सामाल ले जाते है ये सारी सेनाओ का एक निचर है ये खाली मुसल्मानों का नहीं अगर कोई आकरंता तो है ये मुसल्मानों के लावा और भी दुनिया में अब आये हैं मुसल्मान तो ये प्रिथा बहुत पहले से चली आ रही है अगर आप देखेंगे तो इसका पहले केस में इसका नाम मिलेगा दक्षाइनी दक्षाइनी बोलते हैं दक्षाइनी का मतलब है जो देख सकती है, जो समझ सकती है जो जागरूख है, जो सती है यानि सती का एक नाम दखाएनी भी है और अगर आप पुरानी किसी पुराने कथा में जाएंगे तो आप पाएंगे कि जो पहला केस हुआ है जलाने का वो महादेव की पत्नी का हुआ है महादेव की पत्नी को जलाया गया है तो उन्हीं को नाम सती भी दिया गया है अब महादेव कौम थे और उनकी पत्तनी को क्यों जलाया गया ये मेरी जानकारी मिली है क्या क्योंकि मैं पुराण का विशेसगर नहीं हूँ पुराणी कताओं का विशेसगर नहीं हूँ धन्यवाद आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी या प्रिंट में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भीजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है ये सभी कॉपिराइट फिरी है आप अपने फेस्बुक पे, अपने पेज पे, अपने टूटर पे या अपने हंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं, आप यूटूब पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाज़त लेने की या पर्मिसर लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्ही की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट हैस पर किया हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद बतां शर्णन गच्छामे धम्वन शर्णन गच्छामे संखन शर्णन गच्छामे धम्वन शर्णन गच्छामे धम्वन शर्णन गच्छामे संखन शर्णन गच्छामे